अलो आपको मिलती हैं डेली लाइफ क्लासे लाइफ टेस्ट एंड क्विज्जेस अनलिमिट एक्सेस 24-7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चेस जितने भी स्टडी मेटीरियल से उनकी लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा अन अकाडमी लेंग डाउनलोड करें ग है 136 1224 सिंस नीट यूजी का सिले बस थोड़ा वास्ट है थोड़ा टाइम टेकिंग होता है इसलिए एक साल या दो साल का पैकेज सबसे आदा पॉपलर एंड मोस्ट रिकमेंड़ भी है और आप देखेंगे कि एक साल के पैकेज में सिर्फ आप 6000 एड करिए तो आपको मिल सिर्फिटी कैनाडा मैं जरी सर्चर में समय काम कर रहा हूं और आप परसनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलिग्राम नीचे अड कर दिया है तो आप हम एविलूशन की तरफ बढ़ेंगे अर्थ की अगर बात करें तो अर्थ का एविलूशन हम दो प मार्श पर खोजी जा रही है लेकिन अब तो कुछ भी कंफर मेशन नहीं हुआ ठीक है कि कहीं और किसी जगा लाइफ है ठीक तो अब हम बात करते हैं जब बिग बैंक फियूरी क्या है बहुत सारे बहुत सारी थीओरिज आई है कि पूरी गैलक्सी हमारा सोलर सिस्टम अब आईसे ही पूरे युनिवर्स में धेर साले सोलर सिस्टम प्रेज़ेंत हैं तो अब आप देखेंगे पूरा युनिवर्स कितना बड़ा है उसमें अर्थ एक छोटा सा अगर आप compare करें एक छोटा सा molecule के बराबर है, पूरे के पूरे universe में, ठीक है, तो अब बात आती है, कि ये हमें तिनी बड़ी-बड़ी बाते करतो रहे हैं, पर ये सब चीजे आई कहां से, इसके बारे में तो हमको कोई idea ही नहीं, ठीक, तो कई theories आई थी, कि कैसे बने ये planets, कैसे बना solar system, कैसे बनी universe, कैसे galaxies, ठीक है, उसमें से big bang theory, एक theory थी, जो सबसे ज़्यादा आज की date में मानी जाती है, अभी भी सब speculation पे है, 100% proof किसी चीज़ का नहीं है, ठीक है, तो ये theory, इसलिए इसको big bang theory बोला गया, कि ये भी भी एक theory है, जो कि सबसे ज़्यादा logical लगती है, ठीक है, अब देखते हैं क इसमें छोटी-छोटी चीज़े क्या है, हम, the origin of life is considered a unique event in the history of universe, आपने देखा, life आज की date में हमको दिखता है, इतने सारे आप बाहर घूमने चले जाओ, इतने सारे human beings आपको देखेंगे, लेकिन ये आए कहां से, अगर इस चीज़ बे आप दिमाग में जोर डालो, तो पी इसमें भी कितना एक development है पूरा, ठीक, एक order है पूरा, कि finally human beings बनते हैं, जो सबस्यादा advanced है, तो अब एक amoeba अपले लो, protozo का example amoeba है, उससे बढ़ते, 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 सबसे पहले वो ही आए होंगे, ठीक, अच्छा, अब क्यों आए होंगे, इनकी बाते भी हम करें कि बहुत कुछ characteristics है, जो उनमें मिलती है और हम में भी है, ठीक, respiration आप देखते है, respiration होता है, सब में ही, तो respiration की कुछ enzymes से जो उसमें भी मिलता है, हम में भी मिलता है, याने कि एक समय ऐसा रहा होगा, जब हम नहीं थे, तो वही थे, ठीक है, उसमें evolution आया, उनमें changes आते गए, आते गए, आते गए, आते गए, और finally हम बने हैं, आज की date में, ठीक है, तो बात आती है कि हम तो बहुत down the road आ गए, है न, जो सबसे पहले life आई होगी, वो कहां से आई, evolution, यही सब हम देखेंगे, अब universe को देखो, तो कहा जाता है, almost 20 billion years old है, 20 billion, ठीक है, हम है, 2020 AD में ठीक, और सोचो, 20 billion years कब का कब हुआ होगा, इसी में, जो पूरा universe है, इसमें क्या होगी, धेर सारी galaxies होती है, जो combine होके universe बनाती है, और galaxies को देखो के तो क्या होता है, they contain stars and clouds of gas and dust, ठीक है, तो यह पूरी की पूरी sequence of events देखते जाना, अब बाद आती है, कि पूरे universe को देखे आपको पहले ही बताया था, earth is just a spec, एक छोटा सा dot है यह, अगर पूरे universe के perspective में देखोगे, ठीक है, अब आती है, big bang theory, एक जो theory थी, उसने बताया, कि कैसे universe originate किया होगा, क्या है यह theory, छोटा सा देख लो, सबसे पहले इन्होंने बोला कि एक, छोटा सा atom present था, ठीक, जो ब बहुत जादा थी, इसमें energy बहुत जादा थी, यह टूट गया, ठीक, यही big bang है, exactly कैसे टूटा, क्या टूटा, इसके बारे में हमको कुछ नहीं पता, यह पता है, कि यह टूटेगा तो क्या होगा, ऐसे spread होगा, फैल जाएगा, आप पटाका फोड़ते हो दिवाली में, एक पटाका जब फूटता है, तो हर जगा उसके टुकड़े जाके बिखर जाते हैं, एक्स्पैंड कर जाता है उसका area, ठीक, ऐसे ही जब यह फूटेगा, तो क्या हुआ, बहुत सारा matter निकला, साथ साथ क्या निकली, बहुत सारी energy भी निकली, ठीक है, अब यह energy क्या होग धीमे धीमे टमप्रेचर कम होने लगा, ठीक है न, टमप्रेचर कम होने लगेगा, अब थे तो यह atoms ही, तो इसमें क्या चीजे थी, कुछ particles आपस में जुर जुर के कुछ hydrogen बना दिये, कुछ helium बना दिये, ठीक है, तो हमको hydrogen helium इसलिए सबसे पहले आया, तो hydrogen helium दोनों gas होती ह तो पूरा का पूरा आपने environment देखा, उस समय hydrogen और helium की gas से बढ़ा हुआ था, ठीक है, फिर धीमे धीमे धीमे, with time, temperature और कम होता गया, gases condensed होती गई, ठीक है, चलो, यह सब इतना है, basic big bang theory क्या है, यह मैंने बताया, आगे down the road क्या चीजे आएंगी, वो हम देखते रहते हैं, त इन चीज, big bang theory की जो होती है, expansion, क्यों, देखो, जब फटेगा, तो यह सब चीजे expand करते हुए, फैलती गई, फैलती गई, इवन आज की date में भी, Hubble, यह Hubble के observation पे है, Hubble नाम के एक scientist है, उन्होंने क्या बोला, कि आज भी जो galaxies है, ठीक है, आज भी जो galaxies है, उनके बीच की दूर कर रहा है universe, तो वहीं से big bang theory का concept आया, ठीक, hydrogen और helium बन गई, इसके बाद क्या होगा, अब gases जो है, condense करेंगी, under gravitation, and form the galaxies of the present day universe, इस तरीके से ठंडा होते होते बन गया, अभी भी exact steps नहीं पता, सिर्फ एक आइडिया है, अचा अब solar system में milky way galaxy जो है, earth was supposed to have been formed about 4 billion years back, milky way हमा दीवे में भी आप देखेंगे, बहुत धेर सारे planets आते हैं, solar system आते हैं, ठीक है, तो हमारा जो solar system है, solar system क्या होता है, एक sun और इसके चारो और घूमती satellites, ठीक, natural satellite, earth बोल दो, planets बोल दो, ठीक है, तो ये part तो आपको clear हो गया, अचा अब बात आती है, there was no atmosphere on early earth, अभी तो फिर दीमे दीमे water vapor, methane, carbon dioxide, ammonia, ये सब कहां से आई थी, जो molten mass cover हो रहा था, इस ठीक है, दीमे दीमे आके इन सब का introduction होने लगा, अचा अब oxygen भी जब आ रही है, oxygen भी जब आई, कैसे आई, जो UV rays थी, light sun से आती है न, UV rays, उसने water को तोड़ दिया hydrogen और oxygen में, hydrogen हलकी थी तो और इसी oxygen देखो के आके combine होते होते, ozone layer भी बन गई है, ठीक है, और oxygen क्या कर रहा था, combined with ammonia and methane to form more water and carbon dioxide, तो देखो किस तरीके से आपस में ही ये molecules react करते करते वो चीज़े बना रहे हैं, जो हम आज की date में देखते हैं, लेकिन शुरुआती उसमें क्या हुआ, ammonia, methane, carbon dioxide, hydrogen, ठीक यही सब चीज़े present थी, वो zone layer भी बन जाएगी इसी से, और जैसे जैसे ठंडा होता चला गया, water vapor, fell as rain, क्या होगा, जैसे जैसे अर्थ की surface तो एकदम hot है, आज की date में जो होता है, जैसे जैसे उपर जाएगा, वो ठंडा होगा, condense होके, फिर वो गिरता जाएगा, and ऐसे ह गिरते गिरते उन्होंने oceans बना डाले, इसी ले इतना धेर सारा पानी है, life की बात करें तो वो 500 million साल, इस साड़े 400 million साल पहले अर्थ बना, billion, और life 500 million में आई, तो अभी भी आपने सोचा कि इसके कितनी बाद में, ठीक है, तो I hope कि एक basic idea आपको बस लगना था कि कैसे evolution आया कैसे ये सब शुरू हुआ होगा, ठीक, वीडियो पसंदा है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, left-hand referral code यूज़ करके, अन-academy से जोड़ो, मुझसे पसनली जुड़ना है, टेलिग्राम लिंक मैंने add कर दिया है